हालो फ्रेंट्स वेलकाम टू में किचन टीना किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज मैं आपके साथ शुवर का डेकोरिशन के लिए नेट शेयर कर रही हूं किस तरह से हम घर बर फटाफट बना लेंगे इसे जटपड बन जाता है यह आए इसे बनाना शुरू करत सुगर नैट बॉल बनाने के लिए डेकोरिशन के लिए मैंने आदा छोटी कटोरी लेए हैं चीनी इसमें एक छोटी चम्मच हलका सा पारी डाल देंगे पारी बिल्कुल हमें फोर असा डालना है और इसे मेल्ट करेंगे जब तक यह सुनहरा नहीं हो चाता है यह देखें चीनी मैल्ट होना शुरू हो गया है इसी तरह से मैट कर लेना है यह देखें चीनी अच्छे से मैल्ट होते हुए गोल्डन सुहेरी कलर की हो गई है चासनी आप देख सकते हैं इसे गैस की फ्लेब को बंद कर देते हैं और नीचे उपार लेंगे इसे चलाते रहेंगे तो कि कढ़ाई गरम है इस तरह से हम ठंडा कर लेंगे इसे चलाते हुए इतना अच्छा डारक कलर आया है करमलाई होने के बाद जैसे जैसे यह ठंडी होगी यह ठीक होती जाएगी एक अमने बॉल बना लिया है इसे जादा बिल्कुल ठंडा नहीं होने दे हल्का हल्का गरम रहने दे इस तरह से ताखे कर रहे हैं इसके तरह से ताखे करते रहें इसके इसके जाल बनाएंगे हो शुगर का फॉर्क से लेंगे यह देखें सुनहरी कलर का जाल बन रहा है अमने इस तरह से जाल बना लेंगे पटाफट करना में यह प्रोसेस्ट प्रोसे जाल बनाएंगे तरह से तरह से तरह से सबस्था ठाबर निकालना है यह देखे जाल बना रहा है कि इसके आको यह देखें अच्छे से जाली बन गई हैं इससे हम इसी भी चीज में हम डेकोरेशन कर सकते हैं इससे ध्यान रहे हलका हलका गरम हो बिल्कुल ठंडा भी नहों हलका हलका गरम होना चाहिए हमारा सुगर सिरप इस तरह से हम नेट पो उठा लेए यह देखें अगर आप लोगो को मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ने बुले और बैल आइकोन पर प्लिक जरूर कर ले न्यू मोर रेसिपीच के लिए हम जल्द एक न्यू रेसिपी के साथ मिलेंगी धन्यवाद